Rashmika Mandanna, जो कि एक बहुत ही पॉपुलर और लीडिंग एक्ट्रेस हैं, हाल ही में उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर सरफेस होता हुआ मिला, जिसको बनाने के लिए डीप फेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। इस वीडियो में उन्हें अनडिग्निफाइड तरीके से पोर्ट्रे किया गया। इस वीडियो को लेकर बहुत ही डाइवर्स रिएक्शंस देखने को मिले हैं, जहां पर अमिताभ बच्चन जी ने भी इसे क्रिटिसाइज किया। आप देख रहे हैं PW GyanKosh. जानेंगे क्या है पूरा मामला, डीप फेक टेक्नोलॉजी क्या होती है, इसका कैसे मिसयूज हो सकता है, अलग-अलग कंट्रीज इसे काउंटर करने के लिए क्या प्रयास करते हैं, और आप अपने कॉमन सेंस का इस्तेमाल करके कैसे पता कर सकते हैं कि कोई वीडियो ओरिजिनल है या फिर उसे तैयार करने के लिए डीप फेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। इस पूरे मामले में अगर आप रश्मिका मंदाना जी के बारे में जानना चाहें तो एक बहुत ही लीडिंग इंडियन एक्ट्रेस हैं जो प्रीडोमिनेंटली तेलुगु और कन्नड़ फिल्में किया करती थी, लेकिन अभी तो उनकी तमिल और हिंदी फिल्म भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही हैं। इन्हें आपने कुछ बहुत ही पॉपुलर मूवीज़ में देखा होगा, जैसे कि पुष्पा the rise, Sita Ramam और गीत गोविंदम। ये कुछ बहुत ही पॉपुलर मूवीज़ हैं जो आप सभी में से हो सकता है कई सारे लोगों ने देखी भी हो। अभी हाल ही में इनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर सरफेस होता है। इसके वायरल हो जाने के बाद रश्मिका मंदाना जी ने भी इस पर अपनी नाराज़गी जाहिर की। उन्होंने ये कहा कि इस पूरी कम्युनिटी को एड्रेस करने की ज़रूरत है, मतलब वो कम्युनिटी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करती है और डीप फेक वीडियोस बनाती है, जहां पर उन्हें इम्पर्सोनिफाई किया गया एक किसी और विमेन के साथ और उन्हें अनडिग्निफाइड तरीके से पोर्ट्रे किया गया। उन्होंने कहा यह बहुत ही अर्जेंट मुद्दा है कि आइडेंटिटी थेफ्ट के इस मामले को सीरियसली लिया जाए, नहीं तो हम में से कई सारे और लोग इससे अफेक्ट होंगे। ये मामला धीमे धीमे हाईलाइट होता चला गया। रश्मिका मंदाना जी के इस डीप फेक वायरल वीडियो के ऊपर न केवल अमिताभ बच्चन जी बल्कि IT minister ने भी रिएक्ट किया। उन्होंने कहा कि जो वीडियो है ये जैसे ही स्प्रेड होना शुरू होता है, ये एक फैब्रिकेटेड फंडामेंटली वीडियो है और शार्प क्रिटिसिज्म हर जगह से देखने को मिलता है। यूनियन मिनिस्टर राजीव चंद्रशेखर और अमिताभ बच्चन दोनों ही इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हैं और कहते हैं कि ऐसे मुद्दों को जल्दी से जल्दी एड्रेस किया जाना चाहिए। रश्मिका मंदाना जी ने इसके लिए अमिताभ बच्चन जी को धन्यवाद भी कहा, thank you बोला। उन्होंने एक बहुत ही स्ट्राइकिंग इशू यहाँ पर रेस किया कि सपोज करिए कि वो एक लीडिंग एक्ट्रेस हैं, इसीलिए उन्हें बहुत आसानी से इस पूरे मुद्दे पर सभी लोगों का सपोर्ट मिल गया कि हाँ, ये जो वीडियो है ये ओरिजिनल नहीं है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके बनाया गया है, इसलिए उनके लिए इस मुद्दे को टैकल करना आसान है। लेकिन अगर वो स्कूल या कॉलेज में रही होती और ऐसा कोई इम्पर्सोनिफाइड वीडियो उनके फेस या फिर उनकी आइडेंटिटी के आधार पर बना दिया जाता तो ऐसे किसी वीडियो को टैकल करना उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता। ये बहुत ही जेन्युइन और रियल इशू भी है कि किसी भी आम इंसान के लिए ऐसे इशू को एड्रेस करना आसान नहीं होगा। फर्दर अमिताभ बच्चन जी ने रिएक्ट किया और बोला कि यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग लीगल केस बनता है, उन लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए जिन्होंने इस वीडियो को क्रिएट किया और उसके बाद उन्हें पनिश किया जाए। इसके पहले आपने देखा हो तो जब जी ट्वेंटी की समिट चल रही थी तो इटली की जो प्राइम मिनिस्टर हैं जॉर्जिया मेलोनी, वो इंडिया में आई हुई थी और उनको एसोसिएट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के साथ। उनके जाने के बाद भी कई तरीके के सॉन्ग्स एंड वीडियोस क्रिएट किए गए जहां भी उन दोनों लोगों को एक साथ दिखाया गया।
नरेंद्र मोदी जी की आवाज़ में कई सारे सॉन्ग्स क्रिएट किए गए और यहाँ पर भी एआई का ही इस्तेमाल किया गया। हालांकि वहां पर ऑब्जेक्शंस रेज नहीं किए गए क्योंकि वो बहुत ही अनडिग्निफाइड तो नहीं थे, उसे मजाक या फिर मॉडर्न लैंग्वेज में मीम की तरह इस्तेमाल किया जा रहा था। लेकिन अब जो मामला निकल के आया वो थोड़ा सा सीरियस है। यहाँ पर एक सवाल उठता है कि आखिर डीप फेक टेक्नोलॉजी है क्या? डीप फेक टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जहां पर वीडियोस, इमेजेस या फिर ऑडियोस को मैनिपुलेट कर दिया जाता है और ऐसा करते वक्त पावरफुल कंप्यूटर्स का इस्तेमाल किया जाता है या फिर इस्तेमाल किया जाता है डीप लर्निंग का। ऐसा करके कई बार फेक न्यूज़ क्रिएट की जाती है, फाइनेंशियल फ्रॉड भी कमिट किए जाते हैं और इसके अलावा किसी की आइडेंटिटी को भी चुराया जाता है। यहाँ पर इसके पहले जो भी वीडियोस, पिक्चर्स या ऑडियोज अवेलेबल हैं, cyber criminals artificial intelligence technology का इस्तेमाल करके उसे अपने हिसाब से मैनिपुलेट करके इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। डीप फेक ये शब्द कहां से और कैसे आया? डीप फेक ये शब्द 2017 में ओरिजिनेट होता है जब एक एनोनिमस रेडिट यूजर ने खुद को डीप फेक्स नाम से आइडेंटिफाई किया। ये यूजर गूगल में ओपन सोर्स से इमेजेस और वीडियोस को मैनिपुलेट करता था, जहां पर वो डीप लर्निंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता था और पोर्नोग्राफिक कंटेंट या वीडियोस पोस्ट किया करता था। वहीं से इस शब्द को अपना ओरिजिन मिलता है, जहां पर ऐसे किसी भी वीडियो, वॉइस या इमेज को जिसे मैनिपुलेट किया गया हो by the means of technology, deep fake कहा जाने लगा। डीप फेक टेक्नोलॉजी हाल फिलहाल में बहुत ही ज़्यादा मिसयूज हो रही है। इसका इस्तेमाल करके स्कैम्स किए जा रहे हैं। सेलिब्रिटी पोर्नोग्राफी में इसका काफ़ी इस्तेमाल हो रहा है, जहां पर एक पर्सन की आइडेंटिटी को दूसरे पर्सन के साथ चेंज कर दिया जाता है। इलेक्शंस में मैनिपुलेशन के प्रयास किए जाते हैं। सोशल इंजीनियरिंग की जाती है, जहां पर जो सोशल बिहेवियर है उसे मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है। डिसइंफॉर्मेशन क्रिएट की जाती है, किसी की आइडेंटिटी को चुरा लिया जाता है और कई बार फाइनेंशियल फ्रॉड के केसेस भी आते हैं। डीप फेक टेक्नोलॉजी, जहां पर किसी एक पर्सनालिटी को इम्पर्सोनेट कर लिया जाता है, इसका शिकार कई सारी फेमस पर्सनालिटीज हुई, जैसे कि US president Barack Obama, Donald Trump और Indian prime minister Narendra Modi. उनके भी वीडियोस और ऑडियोज को मैनिपुलेट या चेंज किया जाता रहा है। तो डीप फेक टेक्नोलॉजी क्या है, उसका ओरिजिन क्या रहा और उसका हाल फिलहाल में कैसे मिसयूज किया जा रहा है, इन सारी बातों को तो आपने समझा। आखिर अलग अलग देश डीप फेक टेक्नोलॉजी को काउंटर करने के लिए, उसके मिसयूज को रोकने के लिए क्या कदम उठाते हैं? यूरोपियन यूनियन ने अपडेट किया कोड ऑफ प्रैक्टिस, जहां पे उन्होंने डीप फेक्स के जरिए जो डिसइंफॉर्मेशन स्प्रेड की जाती है उसे रोकने का प्रयास किया। जो रिवाइज्ड कोड है, यहां पे जो बहुत बड़ी टेक जाइंट कंपनीज हैं जैसे कि गूगल, मेटा या ट्विटर, इनसे कहा गया कि वो डीप फेक टेक्नोलॉजी के मिसयूज के ऊपर सख्त कदम उठाएं।
जैसे ही ये कोड इंप्लीमेंट हुआ, उसको अगर किसी भी कंपनी ने साइन कर लिया है तो विद इन सिक्स मंथ उन्हें एक्टिव होना होगा। उन्हें कंप्लेन मिलते ही ऐसे वीडियो या ऑडियो को रिमूव करना होगा। तो यूरोपियन यूनियन तो काफ़ी सख्त है डीप फेक टेक्नोलॉजी के मिसयूज के ऊपर। बात अगर हम यूनाइटेड स्टेट्स की करें तो वहां पर एक bipartisan deep fake task force act तैयार किया गया है, जो मदद करता है डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी की, जो डीप फेक टेक्नोलॉजी को काउंटर करते हैं। कई सारे स्टेट्स अपने अपने लिए अलग अलग तरीके के कानूनों का इस्तेमाल भी करते हैं। सोर्स आइडेंटिफाई किया जाए कि डीप फेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कंटेंट कहाँ प्रिपेयर किया गया, देश के बाहर या देश के भीतर। कैलिफोर्निया और टेक्सास, इन्होंने लॉज पास किए हैं जहां पर डीप फेक वीडियोस को पब्लिश करना या डिस्ट्रीब्यूट करना एक क्रिमिनल ऑफेंस बना दिया गया है, अगर वो इलेक्शन के आउटकम को इंपैक्ट करते हों तो। वहीं वर्जीनिया ने डीप फेक पोर्नोग्राफी के ऊपर सख्त कदम उठाया है और इसके लिए क्रिमिनल पेनल्टीज का प्रावधान किया है। तो हमने देखा कि ईयू या यूएस काफी सख्त कदम उठा, उठाते हैं अगर डीप फेक टेक्नोलॉजी का मिसयूज किया जाए। क्या स्थिति है इंडिया की? अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में कोई भी स्पेसिफिक रूल्स नहीं है डीप फेक्स को लेकर। मतलब अगर यहाँ पर इम्पर्सोनिफिकेशन होता भी है, किसी एक पर्सन को दूसरे दूसरे पर्सन के रूप में दिखा दिया जाए तो कुछ खास बवाल नहीं। हाँ, कुछ लॉज हैं जिनका इस्तेमाल करके किसी को बुक किया जा सकता है, जैसे कि कॉपीराइट वायलेशन, डिफेमेशन या साइबर फेलोनीज। लेकिन सीधे सीधे कोई भी ऐसा लॉ नहीं है जो डीप फेक्स को अटैक करता हो। ये जो पूरा मामला है Rashmika Mandanna जी का, ये एक हिट जरूर देता है कि अब हमें थोड़ा सा ज्यादा कंसर्न होना चाहिए डीप फेक्स को लेकर। इसके लिए एक प्रॉपर लीगल सिस्टम डेवलप होना चाहिए, जैसे कि यूएस या फिर ईयू में है, ताकि अगर हमारे सामने ऐसे मामले आते हैं तो हमारे पास स्ट्रॉन्ग लीगल ग्राउंड हो ऐसे मुद्दों को एड्रेस करने के लिए, ना कि हम इधर उधर के लॉज के ऊपर डिपेंडेंट हों इस मामले को एड्रेस करने के लिए। चलिए, ये तो टेक्निकल एस्पेक्ट की बात हो गई। एक सीधा सा सवाल ये है कि इन सभी चीजों के beyond as a common person, अगर आपके सामने कोई डीप फेक ऑडियो, वीडियो या इमेज आती है तो आप उसे कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? क्या आप अपना खुद का कॉमन सेंस लगा के ये नहीं पता कर सकते कि ये जो वीडियो ऑडियो आई हुई है ये सही है या गलत है, ओरिजिनल है या फिर फेक है? कई सारे तरीके हैं जिनका इस्तेमाल आप कॉमन सेंस के तौर पे कर सकते हैं। जैसे अगर कोई डीप फेक वीडियो आपके सामने आती है तो आप उस वीडियो के आई मूवमेंट को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि जो आई मूवमेंट एआई जनरेटेड होगा वो ना तो स्मूथ होगा और ना ही कोऑर्डिनेटेड होगा। उसके स्पीच और एक्शन में वेरिएशन देखने को मिलेगा, इससे आपको पता चल जाएगा कि ये फेक वीडियो है। कलर और लाइटनिंग में भी आपको मिसमैच देखने को मिलेगा। जो डीप फेक इंजीनियरिंग की जाती है उसमें वो परफेक्शन नहीं होता जो कि आपको रियल वीडियोज में मिलेगा। कंपेयर और कंट्रास्ट आप ऑडियो क्वालिटी को कर सकते हैं अगर वो एक ऑडियो फाइल है तो। एआई जनरेटेड जो ऑडियो होता है उसमें इंपरफेक्शंस होते हैं जिसे आराम से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। जैसे नरेंद्र मोदी जी की कई सारी वीडियो सरफेस जरूर हो रही थी, लेकिन उनको उनको एक दफा सुन के पता चल जाता था कि ये कोई और गा रहा है। ऑफ कोर्स नरेंद्र मोदी जी गाने के शौकीन नहीं होंगे, मैंने अभी तक उनका कोई भी सॉन्ग किसी भी मूवी में नहीं सुना है, तो पता चल जाता है कि नहीं ये उनका ऑडियो नहीं है।
अगर कोई पर्सन है जिसे इम्पर्सोनिफाई किया गया है तो आपको स्ट्रॉन्ग बॉडी शेप या मूवमेंट देखने को मिलेगा, अननेचुरल बॉडी स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, अननेचुरल मूवमेंट देखने को मिलेगा, जो आपको साफ समझ में आएगा कि ओरिजिनल नहीं है। ये बातें तो मैं तब बता रहा हूं जबकि डीप फेक टेक्नोलॉजी अभी इतनी इंप्रूव नहीं हुई है। अगर ये और इंप्रूव हो जाएगी तो हो सकता है कि कॉमन सेंस की मुश्किलें और बढ़ जाएं। आर्टिफिशियल फेशियल मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, साफ समझ में आएगा कि जो फेशियल एक्सप्रेशन है वो नेचुरल नहीं है, उसे रेप्लिकेट किया गया है। अननेचुरल पोजिशनिंग देखने को मिलेगी। डीप फेक्स चाहे जितना ही एफर्ट कर लें, लेकिन वो मिस अलाइनमेंट या डिस्टॉर्शंस का शिकार होते हैं और वो आप आराम से थोड़ा सा ध्यान देके पता कर लेंगे। आपको ऑकवर्ड पोस्चर या फिजिक देखने को मिलेगा। कई बार तो जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो भी असिमेट्रिक होता है। तो ये तो तब की बातें हैं जब अभी जो लेवल ऑफ एआई है उसमें डीप फेक्स बहुत परफेक्शन के साथ प्रिपेयर नहीं हो रहे हैं, और यही कारण है कि आसानी से पता किया जा सकता है कि जो वीडियो या ऑडियो फाइल आपके सामने है वो ओरिजिनल है या नहीं है। ये तो कॉमन सेंस की बात हो गई। इसके अलावा एक सिंपल सा तरीका और हो सकता है जिसके जरिए आप पता कर लोगे कि जो ऑडियो वीडियो फाइल आपके सामने आई है वो सही है या गलत। इसके लिए आपको सिंपली उसका स्क्रीनशॉट लेना है। वो अगर ऑडियो फाइल है तो फिर आपको दूसरे तरीके से ट्रीट करना होगा। वो इमेज है या वीडियो है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सिंपली इस images dot google dot com पे जाइए, जहां पे कैमरा आइकन के ऊपर सर्च करिए, सर्च बाय इमेज पर क्लिक करिए और जो स्क्रीनशॉट आपके पास है उसको अपलोड कर दीजिए। गूगल अगर उससे एसोसिएटेड कोई इमेज या वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है तो उसे दिखा देगा। जैसे Rashmika Mandanna जी का ही जो ये वीडियो क्रिएट किया गया, ये किसी और की वीडियो के ऊपर क्रिएट किया गया, तो आप जैसे ही सर्च करते हैं ओरिजिनल वीडियो आ जाता है। पता चल जाता है कि अच्छा ये वो ओरिजिनल वीडियो है जिसे मैनिपुलेट करके ये वीडियो तैयार किया गया है। तो आसानी से इस तरीके से भी आप पता कर सकते हो कि जो वीडियो या फिर इमेज आपके सामने है वो ओरिजिनल है या फिर उसे डीप फेक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके तैयार किया गया है। तो ये पूरा मामला है। आप बताइए इस पर क्या राय है आपकी? क्या आपको लगता है कि इंडिया को डीप फेक्स को डील करने के लिए यूएसए और ईयू की तरह ही स्ट्रॉन्ग लॉज बनाने चाहिए, या अभी जो बहुत ही स्कैटर्ड लीगल सिस्टम है हमें उसकी मदद से ही इसे टैकल कर लेना चाहिए? अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिएगा। आज के इस सेशन में बस इतना ही। मिलेंगे एक और इशू के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।